पश्चिम बंगाल के पुरुलिया में पालघर पार्ट टू जैसी घटना सामने आई है और बंगाल बीजेपी के अध्यक्ष डॉक्टर Sukanta Majumdar और बीजेपी नेता अमित मालवीय ने सोशल मीडिया पर साधुओं की पिटाई का वीडियो पोस्ट किया है। पुरुलिया में साधुओं के एक ग्रुप को घेरकर बेरहमी से पीटा गया। बेकाबू भीड़ ने गाड़ियां भी तोड़ दी और काफी देर तक साधुओं को घेरे रखा, जिसके बाद बेरहमी से उनकी पिटाई हुई। वीडियो में साधु हाथ जोड़ते नजर आ रहे हैं, लेकिन तीस सेकंड के वीडियो में उन पर कोई बचाने वाला नजर नहीं आता है। कई बार हमले होते हैं इन पे। सोशल मीडिया पर अब यह वीडियो काफी तेजी से वायरल हो रहा है। बीजेपी नेता हमलावर हैं और पूरी घटना के लिए TMC सरकार को सीधे जिम्मेदार ठहराया जा रहा है। फिलहाल अभी इस मामले पर पुलिस की तरफ से कोई बयान नहीं आया है। मारपीट का कुछ और वीडियो भी सामने आया है जिसमें गाड़ी को तोड़ते हुए भीड़ नजर आ रही है। तो ये तस्वीरें आप देख रहे हैं किस तरह से बेरहमी से इन साधुओं को पीटा गया, उनकी गाड़ियों में तोड़फोड़ की गई और ये देखिए किस तरह से बेरहमी से पीटा जा रहा है, बाल पकड़ के, दाढ़ी पकड़ के नोचा जा रहा है, लाठी डंडों से लैस। यहां पर आपको ये लोग नजर आ रहे हैं जो गाड़ी में तोड़फोड़ कर रहे हैं। आखिर क्या वजह रही कि इन साधुओं को इस तरह से पीटा गया? पुरुलिया की ये तस्वीरें आ रही हैं। बताया जा रहा है कि ये जो साधु थे ये मकर संक्रांति के मौके पर गंगा सागर जा रहे थे और इसी दौरान पुरुलिया में ये घटना हुई है। अमित मालवीय बीजेपी नेता ने ये पोस्ट लिखा है कि absolutely shocking incident reported from Purulia in West Bengal in a Palghar like lynching. Sadhus traveling to Ganga Sagar for Makar Sankranti were stripped and beaten by criminals affiliated with the ruling TMC. तो सीधे तौर पर अमित मालवीय ने अपने पोस्ट के जरिए TMC को जिम्मेदार ठहराया है। पुरुलिया हमले के वीडियो पर बीजेपी का अटैक है, TMC के ऊपर निशाना साधा गया है।
पश्चिम बंगाल के पुरुलिया में पालघर पार्ट टू का नजारा देखने मिला, जिस प्रकार से साधु संतों को पीटा गया, TMC के गुंडों के द्वारा मारा गया गंगा सागर से वो जब जा रहे थे। क्या पालघर पार्ट वन जिस प्रकार से हुआ था उद्धव ठाकरे जी के राज में, आज ममता दीदी के राज में पालघर टू इसलिए हो रहा है क्योंकि वहां पर राजनीतिक हिंसा इस चरम पर आ चुकी है, इस लेवल पर आ चुकी है कि वहां पर कोई भी सुरक्षित नहीं है, चाहे वो ईडी के ऑफिसर्स हो, सेंट्रल एजेंसी के लोग हो, चाहे वो राष्ट्रवादी लोग हो, चुनाव के बाद कुछ लोग हो या साधु संत हो, कोई सुरक्षित नहीं है पश्चिम बंगाल में। ये कानून व्यवस्था की स्थिति हो चुकी है। सवाल ये भी बनता है कि क्या इतनी नफरत, जय श्री राम से इतनी नफरत कि उनको गिरफ्तार कर देंगे? क्या इतनी नफरत हो चुकी है हिंदू होने से कि अगर कोई साधु संत जा रहे हैं तो उनको गुंडे पीट लेंगे, मार लेंगे?
तो अभी आपने यहां पर सुना Shehzad Poonawalla ने सीधे तौर पर Mamata Banerjee सरकार पर हमला बोला। पुरुलिया में साधुओं पर हमले को लेकर संत समाज भी नाराज है। ममता सरकार को बर्खास्त करने के लिए मांग की गई है महाराज चक्रपाणी की ओर से।
देखिए, ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। अभी जो पश्चिम बंगाल से पुरुलिया से ममता सरकार में जिस प्रकार से पालघर टू दोहराए जाने का प्रयास किया जा रहा था, यह कितना दुर्भाग्य की बात है कि जब भगवान राम का मंदिर बन रहा उस समय संत सुरक्षित नहीं है। उस समय गैर BJP सरकार में बंगाल में और तमाम जगह संत मारे जा रहे हैं। यानी यह किसी भी तरीके से इससे बड़ा आसुरी, इससे बड़ा राक्षसी राज्य कुछ नहीं हो सकता। निश्चित रूप से ऐसे प्रदेशों में तत्काल राष्ट्रपति शासन लागू होने चाहिए। संत समाज आखिर कब तक सोता रहेगा? जागृत हो और इनको सबक सिखाए, ऐसे काम नहीं चलेगा। एक बार आप महाराष्ट्र के जब उद्धव सरकार थे, उन उस समय जो है किस तरह पालघर में हमारे संतों की हत्या हुई, और फिर बार-बार इस तरह संतों को बेरहमी से उनको नंगे करके मारा गया, इससे बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण कुछ नहीं है। वो अखाड़े के लोग थे, संत थे। हमें लगता है अखाड़े के लोग जागृत हों, अखाड़े के आचार्य जितने हैं प्रमुख हैं वो जागृत हों और निश्चित रूप से इन जो सनातन विरोधी लोग हैं उनके खिलाफ खड़े होने की आवश्यकता है। आज नहीं खड़े होंगे तो इतिहास कभी माफ़ नहीं करेगा। ममता सरकार उनको गिरफ्तार करके तत्काल सजा दिलाए और नहीं दिला, दिला पाते हैं तो केंद्र सरकार से मेरा आग्रह है कि बंगाल की सरकार को तत्काल भंग किया जाए।